तो प्रोकेरियोटिक वैसी कोशिकाओ को कहते हैं, जिनका पावर बहुत ही कम होता है, प्रोकेरियोटिक कोशिकाओ में, उनमें इतना जादे मतलब विक्सित नहीं होती हैं, तो प्रोकेरियोटिक कोशिकाओ को हम लोग कहते हैं, अविक्सित कोशिकाओ, अविकसित, इन्हें हम नंगी आखों से नहीं देख सकते हैं जैसे कोरोना हो गया बीमारी फैलाने वाले तरह तरह के वाइरस हो गया है यह सारे वाइरस बीमारी फैलाने वाले जो होते हैं यह कसे होते हैं सब प्रोकेरियोटिक प्रोकेरियोटिक अब विक्सित होते हैं और हम लोग जो दिखाई देते हैं विक्सित भेंड बकरी मुरगा मुर्गी पियनड पौधा ये सब क्या है विक्सित कोशी का है हमारे अंदर पूरा सरीर में फंक्सन है हम किसको नुकसान पहुचाएंगे किसको नहीं पहुचाएंगे यह सब लोग जो होते हैं eukaryotic में आते हैं चाहिएयो का धिया याद क्लिसे रखियेगा देखियो हम लोग भूल जाते थे चीज को प्रीकरियोटिक कौन और eukaryotic कौन ही आयदे थे तो हम लोग ऐसे याद किये थे you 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 यायनी हम सब you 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 हम सब eukaryotic है you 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 मतलब हम सारे लोग यू-keriotic हैं, तो हम लोग हैं, यू-keriotic हैं, हमारी कोशी का इन विक्सित हैं, और यह अवविक्सित कोरो ना हो गया यह जल चुटका हो गया सभी आवविक्सित हैं, अब ध्यान से समझेगे। ध्यान से क्या समझे तो विक्सित कोशी का जो होती है और विक्सित कोशी का मैं कोशन पुछेगा सबसे तेजी से रिप्रोडक्शन यानि प्रजनन किस में होता है देखिए आप में से मिला जुला अंसर देंगे लोग यू केरियोटिक में बहुत सारी चीजे पाई जाती है बाइनकी अपि से थे में पाई जाती है बताईए यह च्छोटा-च्छ सिल्या निकला हुआ है यह सिल्या है और ये फ्लेजला है तो ये इसी के तोर पे गती यो आगे पीछे करते रहते हैं उर्जा वगरा के लिए यहाँ पर और प्रोटीन निर्माड के लिए इसमें 70S होता है और इसमें क्या होता है? 80S होता है इसमें 80S होता है prokaryotic में mytro candida नहीं होता पैप पीछ कईसा गती करते होंगे सब और वरोना कोईसाあと इस सब गती करते हैं सीलिया और से अब कोrobi करता ये चोटा चोटा है cilia और यह आा blessed तो बताईये जितने prokaryotic छोटका है कि सीलिया तंठा लोर के मदद से एफ लेजला के मदद से इनके पास बहुत कम उर्जा बनाने के लिए 70S ribosome होता है, कुन सा होता है, 70S ribosome होता है, इनके पास उर्जा बहुत ही कम जरुवत भी होती है, इन लोगों के यहाँ पर, नंगी आखों से हम देख सकते हैं eukaryotic को, क्योंकि यह आकार में बड़ी होती है, ठीक है, हलाकि जो होता है nucleus, उसके उपर एक कभर लगा होता है, कभर on nucleus, और इसके nucleus के उपर कभर नहीं लगा रहता है, हम लोग के nucleus के उपर कभर लगा रहेगा, जैसे हम आपको भी बताते हैं, यह nucleus है,